दोस्तों, मेरे सामने Diabetes के तीन पेशेंट हैं जो थोड़े ओवरवेट हैं। एक इंसुलिन ले रही है, बाकी दो गोली खा रहे हैं। तो हमने उनसे पूछा कि क्या आप Diabetes ख़त्म करना चाहते हैं या कंट्रोल चाहते हैं? सब बोलते हैं कंट्रोल नहीं, ख़त्म चाहते हैं। तो Diabetes देखो, आज की डेट में अगर आपका वेट सात आठ किलो कम कर लो तो आपकी Diabetes ख़त्म भी हो सकती है और इंसुलिन भी छूट सकता है। और ज़्यादा वेट कम कर लो तो और भी ख़त्म हो सकता है। कई स्टडी आ रखी है और कोई भी अपना वेट पंद्रह परसेंट कम कर ले, यानी कोई मान लो सत्तर किलो वेट है, सत्तर किलो का आदमी है या औरत है, और फिफ्टीन परसेंट कितना हो, दस किलो कम कर लो, उसकी Diabetes खत्म हो जाएगी। क्योंकि वेट कम से लीवर से फैट हट जाता है, इंसुलिन का काम बढ़ जाता है, पेनक्रियाज से फैट हट जाता है, इंसुलिन बनना बढ़ जाता है, Diabetes खत्म हो गया। आखिर ये कैसे ख़त्म होगा? तो सबसे पहले जान लो कि आखिर मोटापा, फैटी लीवर होता क्यों है। ये होता है कार्बोहाइड्रेट से। कार्बोहाइड्रेट क्या होता है? गेहूं की बनी चीज़, जैसे रोटी और और चीज़ें, सूजी, बिस्किट सब, चावल की बनी चीज़ें, आलू की बनी चीज़ें, चीनी की बनी चीज़ें, मीठी चीज़ें, या दूध की चीज़ें या फ्रूट, ये छः छः कार्बोहाइड्रेट होते हैं। तो आपको खाने में कार्बोहाइड्रेट कम करना है। तो कार्बोहाइड्रेट देखो क्या है कि आप एक एग्जांपल दे रहा हूँ, अधिकांश लोगों को फोर्टीन हंड्रेड कैलोरी देते हैं डाइट में, fourteen hundred calorie low carbohydrate देंगे, इससे वेट आप लोग कम होगा। तो आपको इसके लिए क्या करना है कि टोटल पर डे नब्बे ग्राम हम देंगे आपको कार्बोहाइड्रेट। सब बताएंगे किसमें क्या होगा। नाइन्टी ग्राम कार्बोहाइड्रेट देंगे आपको, आपको करीब अस्सी ग्राम प्रोटीन देंगे और अस्सी ग्राम फैट देंगे। इसके सिंपल फॉर्मूला है, अगर आप रोटी दिन में केवल दो खाना है बस, रोटी तीस ग्राम की एक रोटी एक रोटी मानते हैं हम लोग, उसका इक्विवेलेंट आप तीस ग्राम चावल भी खा सकते हैं। रोटी भी मल्टीग्रेन आटे की रोटी हो, या और अच्छा हो कि चीला ले लो, बेसन चीला ले लो या ओट का चीला ले लो, इस सब उसमें कार्बोहाइड्रेट और कम हो जाता है। चने या दाल के अंदर फिफ्टी परसेंट कार्ब होता है। दिन भर में आपको एक कटोरी दाल मिलेगा, किसी दाल मिलेगा, उसमें पंद्रह ग्राम कार्ब हो जाता है। या उसके बदले में आप स्प्राउट ले सकते हो, या उसके बदले में आप कुछ और ले सकते हो। आपको दिन भर केवल एक फ्रूट मिलेगा जिसमें पंद्रह ग्राम कार्ब होगा। बेटर जिसमें कार्बोहाइड्रेट कम हो वो फ्रूट लो, जैसे कि आप स्ट्रॉबेरी होता है, शहतूत होता है, या फिर कई वीडियो आगे बताएंगे उसमें फ्रूट जो कार्ब कम होता है, वीडियो देख लेना मेरा। प्लस आपको दिन भर एक पाव दूध मिलेगा, उसमें दूध में चाय मिलाओ या दूध पी लो, चाहे लस्सी बनाओ, जो मर्जी करो। प्लस आप करीब साठ ग्राम ड्राई फ्रूट खाओगे, उसके अंदर करीब बारह ग्राम कार्ब मिल जाएगा। प्लस आप थोड़ा सीड्स के अंदर मिलता है, तो आपको बेसिकली कार्ब में मिल रही आपको दो रोटी, एक कटोरी दाल और एक गिलास दूध पीना है, एक फ्रूट लेना है। इससे टोटल करीब आपको अस्सी नब्बे ग्राम कार्ब हो जाएगा। प्रोटीन में आपको मैं बोला कि एक और दाल हो गया, कम से कम पनीर खूब बढ़ाओ, पर डे पचास साठ ग्राम पनीर खाओ या चीज़ खाओ, इससे प्रोटीन मिलेगा आपको, फैट मिलेगा। लोग बोलते हैं पनीर चीज़ से कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाएगा, सच बात है, पनीर चीज़ से आपको बैड कोलेस्ट्रॉल एलडीएल बढ़ेगा, लेकिन साथ में गुड एचडीएल और ज़्यादा बढ़ेगा, तो हार्ट को कोई खतरा नहीं है। पनीर चीज़ खाने से पेट भरा भरा रहता है। फिर आप सोयाबीन के चंक्स खाओ, सोयाबीन न्यूट्री आता है उसको वो खाओ, या सोयाबीन के सोयाबीन खा तो उसको ज़्यादा खाओ, उससे पेट भरा भरा रहता है। हर चीज़ जो पेट भारी करेगा, भूख कम के वेट कम हेल्प करेगा आपको। कुछ प्रोटीन ड्राई फ्रूट्स मिल जाते हैं आपको। अंडा, जो अंडा खाते हैं वो कम से कम कोशिश करें कि चार छः अंडे डेली खाएं, वाइट खाएं, येलो भी खाएं तो कोई दिक्कत नहीं है। जो लोग मीट मछली खाओ, मीट मछली खाएं, आप बटर चिकन खाओ कोई दिक्कत नहीं, आप कितना मछली खाओ उससे कार्ब नहीं होता है, उससे शुगर नहीं बढ़ेगा, वेट और घटेगा। अब घी फैट में क्या खाना, फैट में आपको करीब दो से चार चम्मच घी या मक्खन डेली खाना है। घी मक्खन से कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है बैड वाला, लेकिन गुड एचडीएल बढ़ता है, हार्ट को कोई खतरा नहीं होता। गलत धारणा लोग डरते हैं। फिर आपको जो तेल होता है, सरसों तेल या मूंगफली तेल या तिल का तेल या एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल, तीन चम्मच डेली यूज करते हो, लेना चाहिए, क्योंकि जब जब तक तो फैट नहीं खाओगे पेट भरा भरा नहीं लगेगा। आप रोटी खूब चिपड़ के या चीला खूब चिपड़ खाओ, या फिर आप इवन इवन आप ब्लैक टी पी रहे हो या आप ए, कोई टी पी रहे हो, उसमें थोड़ा हल्का एक चम्मच घी डाल सकते हो, मान कुछ और नहीं खा रहे तो। बाकी ड्राई फ्रूट खूब खाना आपको। ड्राई फ्रूट क्या खाना आपको? बादाम, अखरोट, पिस्ता, काजू, मूंगफली, पांच ड्राई फ्रूट खाना है, कम से कम साठ ग्राम डेली, डेली साठ ग्राम खाना है।
तीनों मिला के।
सब मिला के। जैसे अमीर हैं आप तो जो मर्जी खाए, गरीब लोग मूंगफली ज़्यादा खाएंगे, है ना, तो साठ ग्राम डेली खाना आपको। आप तोल लीजिएगा तो साठ ग्राम में जान लो करीब हो जाएगा, समझ लो तीस ग्राम में। और बादाम बात करो तो बादाम करीब पच्चीस छब्बीस आ जाता है तीस ग्राम में, तो डबल करो तो साठ बादाम हो जाएगा। अगर अखरोट बात करो तो अखरोट का समझ लो कि सात अखरोट तीस ग्राम होता है, तो चौदह अखरोट हो जाएगा। मूंगफली का समझ लो कि करीब तीस बत्तीस दाने तीस ग्राम होते हैं, साठ सत्तर दाने हो जाएंगे। पिस्ता के कम से कम अस्सी नब्बे पीस हो जाएंगे, छोटे बहुत लाइट होता है। मूंगफली का भी बता दिया मैंने आपको, तो खाना है। फिर कम से कम दिन में तीन चार चम्मच अलसी की फ्लैक्स सीड बहुत फायदेमंद चीज़ होता है, चिया सीड फायदे की चीज़ होता है, इन सब पेट भरा होता है। अब तो अब सवाल है कि अब मरीज बोल जैसे मर्जी का, हम तो हम चबा खाते हैं।
अलसी पाउडर करके कि ऐसे
और खूब सलाद, हर बार भर भर सलाद खाना है।
इसे भूख मरेगी, वेट घटेगा, सलाद प्रोटीन सब मिलेगा। अब सवाल हमने पूछा, आप तीन सबसे पूछा, सब लोग तीन रोटी नाश्ते में खा रहे हैं, दो दोपहर खा रहे हैं, रात तीन खा रहे हैं, तो ये गलत खाना है। दिन में केवल दो बार खाना खाना है, इसे बोलते हैं इंटरमिटेंट फास्टिंग। कम से कम कोई तीनों से एक मील मिस कर दीजिए। हम लोग नॉर्मली एक ब्रेकफास्ट करते हैं, डिनर करते हैं। तो सबसे पहले उठ के आप एक फीकी चाय लीजिए, चाहे ब्लैक टी लीजिए, चाहे तो हल्का दूध डाल लीजिए, चीनी अवॉइड करिए। बहुत इच्छा हो तो दो चम्मच चीनी अलाउ करते हैं आपको हम, या दो चम्मच गुड़ अलाउ करते हैं, ठीक है।
शुगर फ्री जो डालते हैं सर
वो अच्छा, वो अच्छी चीज़, अच्छी चीज़ है। हाँ, कुछ लोग मान लो चीनी लेते ले तो कोई दिक्कत, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। बिस्किट एकदम नहीं खाना है, कोई बिस्किट, हर बिस्किट कार्बोहाइड्रेट होता है, उसमें वेट बढ़ता है, फैटी लीवर होता है।
जरूर डाइजेस्टिव वेस्टिव ये सब आते हैं
कोई कोई बिस्किट, कोई बिस्किट नहीं, सब रिफाइंड कार्ब होता है, रिफाइंड कार्ब वेट बढ़ता है। हम खाते फीकी चाय, हम चाय, हम तो डायबिटीज नहीं, चीनी चाय लेते हैं हम, लेकिन आप फीकी चाय लीजिए, साथ में ड्राई बादाम लेता हूँ या अखरोट लेता हूँ मैं, फिर तीन चार चम्मच अलसी के बीज लेते हैं हम लोग। मदर से उनका आता है, क्या नाम कि पतंजलि का आता है रोस्टेड फ्लैक्स सीड, बहुत टेस्टी होता है, वो चार चम्मच खाइए आप। तो आप एक मुट्ठी ड्राई फ्रूट खा लिए, एक फीकी चाय पी लीजिए और आप तीन चार चम्मच अलसी बीज खा लिए, पेट आपका भर गया,
भिगो के खाना है ड्राई फ्रूट।
जैसे मर्जी, जैसे मर्जी। इसके बाद फिर आप, फिर मैं वॉक करके आता हूँ, आप भी ऐसे करिए। फिर आप नाश्ते में जो लोग अंडे खा, तीन अंडे खा लिया, येलो भी खा सकते, कोई दिक्कत नहीं, येलो से कोई कोलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ता है। प्लस पच्चीस ग्राम पनीर या चीज़ क्यूब आते हैं, एक या दो चीज़ क्यूब ले सकते हो, एक चीज़ स्लाइस भी आता है पनीर के, एक बीस ग्राम होता है। तो आपने अंडा ले लिया, स्लाइस ले लिया, एक मल्टीग्रेन आटे की रोटी, चाहो तो उसके अंदर थोड़ा पालक मिला दो, सब करे, जितना कार्ब कम कर सको, या चीला ले लिया नहीं, ये सब ब्रेड कोई नहीं, सब रिफाइंड कार्ब एकदम पॉइजन है, कोई ब्रेड नहीं खाना, बिस्किट, कॉर्नफ्लेक, ओट मील नहीं खाना है, सब नहीं खाना है, रिफाइंड का फूड होते हैं।
ब्रेड वगैरह सर जैसे ब्राउन ब्रेड वगैरह।
तो एक मल्टीग्रेन रोटी लिया, खूब घी चुपड़, खूब घी चुपड़ना, जितना घी चुपड़ोगे उतना पेट भारी भर रहेगा। इसके बाद आपने सलाद हर बार लेना है, जान लो,
सलाद में क्या क्या?
जो मर्जी, खीरा, प्याज, मूली, टमाटर, पत्ता गोभी, जो मर्जी, जो अच्छा कोई जो मर्जी,
गैस बनाता है पत्ता गोभी।
या जो सूट करे वो खाओ यार, ऐसा मत करो, हाँ ठीक है। तो ये ले लिया आपने, उसके बाद कहानी ख़त्म। अब सीधे खाना रात को सात आठ बजे, दिन में हमारा बहुत भूख लगी तो आपने पाँच छः बादाम खा लिए, या सलाद खा लिया, या आपने दालचीनी डाल के काढ़ा बना के पी लिया, नहीं तो जो लोग अंडे खा, दो अंडे आमलेट खा लिए, भोग, नहीं तो कोई पनीर थोड़ा दो पीस खा लिया, नहीं तो न्यूट्रेला भिगा के रखा है, भून उबाल के चारों वो खेल ली खा लिया।
इसके प्रोटीन फैट खा लोगे तो उसे फास्ट नहीं टूटेगी, बट एक फल खा लो दोपहर में तो आपको हर बार कार्बोहाइड्रेट खाने से ग्लूकोज बढ़ता है। आप लोग के अंदर इंसुलिन कम बन रहा, कम काम कर रहा, लीवर के अंदर फैट भरा पड़ा है, ग्लूकोज भरा पड़ा है, वो जहाँ खाओ ग्लूकोज बढ़ेगा, वो लीवर पास जाएगा, लीवर मुझे ले लो, लीवर पर भाग ऐसा मुझे नहीं चाहिए, वो मसल पास जाएगा, मांसपेशी के बाद यार मुझे ले लो, अब मुझे नहीं चाहिए, भाग ऐसे, ब्लड घूमता रहता है। न खाओगे कार्बोहाइड्रेट न बढ़ेगा शुगर। इसे बोलते हैं इंटरमिटेंट फास्टिंग। भूख मारना सीखना पड़ता है, सीखता सीखना पड़ता है। हम आप लोग ऐसी दवा देंगे जो शुगर लो नहीं करेगा। अगर हम इंटरमिटेंट फास्टिंग करना चाहते हैं तो हम फास्टिंग आपको एक सौ तीस के आसपास रखेंगे, तीस चालीस रखेंगे और खाने पर सवा दो सौ के आसपास रखेंगे, शुगर थोड़ा बढ़ा के रखेंगे। हमारा पहला है हमें वेट कम करना, समझ गए? अब शाम को फिर छः सात आठ बजे जब भी खाओगे उसमें एक रोटी, फिर थोड़ा पनीर, थोड़ा ड्राई फ्रूट, फिर थोड़ा अंडा, अंडा हो गया जो नॉन वेज नॉन वेज खा लें, सब्जी, सलाद। आपने सुबह सुबह जो सुबह दाल दाल सब्जी ले, दाल छूट गया, सब्जी रह गया, दाल रह गया, वो तो रह गया, अब एक दाल ले लो। या ऐसा भी करते हो कि मान लो सपोज बहुत भूख लग रही है तो आप दोपहर में आपने एक दाल और एक सब्जी ले लिया आपने, जरूरत नहीं है।
दाल का ही सर।
जो दाल सब बराबर, कोई दाल सब बराबर होता है। दाल के पच्चीस ग्राम में बारह ग्राम कार्ब होता है, फिफ्टी वन कार्ब होता है हर दाल में, किसी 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 फिफ्टी वन कार्ब होता है।
छोले राजमा ये सब।
हाँ, सोयाबीन में कोई कार्ब नहीं होता है, तो सोयाबीन जब भी खाओ खूब बना लो, उसे कोई दिक्कत, शुगर नहीं होता उसमें, उसे वेट भी नहीं बढ़ेगा, शुगर भी नहीं बढ़ेगा। तो हमने बोला कि ये करना आपको, तो भूख मारने के लिए क्या कर लेना आपको, ड्राई फ्रूट बढ़ाना है, ज़्यादा लो तो कोई दिक्कत, ज़्यादा कोई दिक्कत, उसे वेट नहीं बढ़ने वाला है। पनीर चीज़ लेना है, सोयाबीन न्यूट्रेला लेना है, सोयाबीन का जो राजमा बना, जो मर्जी बना लो, सोयाबीन बना लो। जो अंडा अंडा खाते हैं, कोई लिमिट अंडे का ऑमलेट खाते हैं, कोई दिक्कत नहीं। जो नॉन वेज खाते हैं, मछली चिकन फिश, कोई लिमिट, जितना मर्जी खाओ, उसे वेट नहीं बढ़ता है। अरे बहुत ज़्यादा खा लोगे कैलोरी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, पर उतना खाओ जितना पेट भरे, भाई अति थोड़ा करना है। अब हम लोग क्या है, हम भूख लगी है तो हम पानी पीते रहते, पानी पीते रहते हैं, फिर थोड़ी भूख मर जाती है। बेसिकली आप लोग व्रत करते हो, करवा चौथ व्रत रखते हो या भगवान को व्रत रखते होगे तो भूख लगती है, तो क्या करते हो, नहीं खाना है, ठान लेते हो नहीं खाना है।
नहीं खाना।
बिहार व्रत और छठ व्रत होता है, तीन दिन व्रत लोग रहते हैं बिना पानी के भी, भूख लगती है, तड़पते हैं, तो क्या बोलते हैं, नहीं खाना है। तो आपको ठानना है, मुझे सात किलो वजन कम करना है, मैं भूखे रह जाऊंगी, मर जाऊंगी, लेकिन मैं इंसुलिन नहीं लूंगी, मैं शुगर नहीं रखूंगी।
आपने भाई साहब कैसे वेट कम किया तुमने यार? सौ किलो पंद्रह कैसे कम किया? इसे पूछ लेते भाई साहब से।
मेरा बाबू जी आपने मेरे को दवाई लिख के दी थी, मेरा फैटी लीवर भी था,
हाँ भूख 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 है, अब अब फैटी लीवर कैसा है?
फैटी लीवर सही है। अभी मैंने अल्ट्रासाउंड कराया नहीं, एकदम
ठीक हो गया, सब ठीक हो गया।
एकदम बढ़िया।
सौ से एकदम एट्टी फाइव एट्टी टू वजन आया है।
कैसे तुमने तुमने डाइट डाइट क्या चेंज किया? पकड़ो, बोलो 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 जरा जरा लोग बताओ।
डाइट जैसे आपने बताया था ना, रोटी
एक ही दो रोटी खाता है, एक ही दो रोटी खाता है।
हैं?
एक दो रोटी खा के सलाद वगैरह खा के।
पकड़ो पकड़ो। पहले पहले क्या खाते थे पहले?
पहले तो सर जो मिले वो मैं खाता था, रोटी में कोई लिमिट ही नहीं थी, ये परेशान हो जाती थी, मतलब आठ दस रोटी खा लेता था।
कितनी कितनी रोटी? बता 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 बता। एक टाइम एक टाइम में।
हाँ, फिर छः महीने पहले आपको दिखाया, तब से आपने दो तीन रोटी का बोला, तो मैं दो रोटी सलाद वगैरह ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम तीन खाता हूँ।
आप आप कितना खाते हो?
और फिर हल-, शाम को हल्का फुल्का चाय के साथ कोई जैसे आपने बताया है बादाम वगैरह ये सब ले लेता हूँ, उससे वेट भी लॉस हुआ, फैटी लीवर भी ठीक है।
शुगर भी ठीक है, पंद्रह साल
और पंद्रह साल बाद मेरा मतलब स-, वो तीन महीने वाला ना सर्वे दिखाऊंगा रिपोर्ट आपको, छः पॉइंट कुछ आया है, नॉर्मल आया एकदम बिल्कुल।
नॉर्मल नॉर्मल
नॉर्मल है।
हाँ,
लेकिन सुनो, इसे इलाज थोड़ा हटके किया, हटके किया, हटके इलाज तो हटके होगा ये। सब बोलते रोटी नहीं क्या खाऊंगा मैं? अरे यार तू ड्राई फ्रूट खा, पनीर खा, चीज़ खा, कोकोनट, हाँ नारियल, कोकोनट जितना मर्जी खा, कोई दिक्कत, वो भी खा सकते हो, कोकोनट वो भी खा सकते हो, उसमें शुगर नहीं होता है।
नारियल, हाँ, नारियल
नारियल पानी।
पानी नहीं, नारियल, नारियल के एक, नारियल के एक पानी में करीब समझ लो कि सात ग्राम कार्ब होता है, तो कम लेना है।
सूखा नारियल नहीं आता वो?
नारियल सूखा गीला दोनों उससे उससे कार्ब नहीं होता है, ठीक है, बहुत कम होता है कार्ब। समझ गए आप लोग? तो आप सब ठान लो, थोड़ा हट के इलाज करेंगे।
समझ गए, ठान लिया, ठीक है।
इसलिए मैं मेहनत कर रहा हूँ, आप देखो आधा घंटा टाइम वेस्ट किया मैंने, तो हट के इलाज करना है, ये मैसेज फैलाना है, मोटापा भगाना है, शुगर भगाना है, बीपी भगाना है, इंसुलिन नहीं चाहिए मुझे, बोलो इसमें इंसुलिन नहीं चाहिए मुझे।
हम्म, नहीं चाहिए।
अब बहन खाती चार, अब बहन कितनी चार रोटी खाते हो?
हम्म, दो रोटी, दो रोटी।
कितनी रोटी खाते हो? दो। आप, आप
दो नहीं खाती सर ये, दिन भर में दस होती है अभी।
चार ही खाते थे, अब कम कर देंगे।
कम कर दे, आप
मेरे को सर
अभी तीन।
मैं सुबह दो, शाम को दो, दिन में चावल।
अब एक एक करना है, एक एक करना है।
जी।
तो सो भाई, सो आई होप कि आपने वीडियो देखा, सब लोग डिस्कस किया, सबने तय किया कि हम वेट कम करेंगे और इंसुलिन भी बंद करना है, डाइट भी बंद करना है, खत्म हो जाएगा सब।
हम्म, ठीक कर
सर एक छोटा सवाल ये है कि ये मदर जैसे इनको घुटनों की भी दिक्कत है तो चल नहीं पाती है, तो जैसे सुबह हम एक्सरसाइज करने के लिए नहीं बोला
अब वो तो, तो चल हमने चलने बोला, चलने बोला, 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 मैं चल बोला नहीं मैंने। वैसे, वैसे फोर्टी, वैसे, वैसे फोर्टी फाइव मिनट वॉक करना हेल्थ की अच्छी चीज़ होती है, बट
तो एक, एक भ्रम जैसे है कि diabetes.
अच्छी बात होती वो करना।
वो प्राइमरी एम नहीं है। तूने कुछ एक्सरसाइज किया है अपना वेट कम गया यार?
नहीं नहीं, मैं तो सोचता
नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं।
कोई एक्सरसाइज नहीं किया तुम्हारे सामने।
बिल्कुल वो दवाइयों से ही सर अपने आप कर देता है
हाँ
दवाई से ही ठीक हो गया ये।
बिल्कुल।
हाँ, अच्छा दवा बात करो, सुनो दवा क्या आती है, सुनो सुनो रुको, हमारे पास दवा आती है वेट कम की दवा आती है, एक तो मेटफॉर्मिन आती है, फिर एस जी एल टी इनहिबिटर आती है, प्लस एक जी एस जी एल टी, ये G L P receptor against tablet आती है, जो भूख भी कम करती है, वेट भी कम करती है।
मेरे को सर बेचारा पंद्रह साल से परेशान।
वो दवा लिखेंगे आप लोगों को, उससे शुगर लो नहीं होते।
सर इनके, इनके पेट में ज़्यादा गैस की इतनी दिक्कत रहती है इनको।
अगर जब भी आप शुरू में जब डाइटिंग करो थोड़ा हल्का भूख लगेगी, थोड़ा कमजोरी आएगी, तो ताकत दवा लिख देंगे मैं आपको, थोड़ा हट के इलाज करना पड़ेगा।
हम्म, हट के।
कुछ पाने के लिए कुछ मेहनत करनी पड़ेगी, अदरवाइज क्या होगा, आपको शुगर दवा होगी, फिर बाद बीपी दवा, फिर हार्ट की दवा, फिर कोलेस्ट्रॉल दवा, जुड़ती जाती दवा, फिर घुटना दर्द दवा, तो हट के इलाज करना है सबको।
करेंगे करेंगे। हम्म हम्म। कितना ये थायराइड तो है सर।
वो बहन बात की बात है। तो हमें Diabetes रिवर्स करना है, मोटापा रिवर्स करना है। आई होप वीडियो आपको अच्छा लगा, अच्छा लाइक करिए, चैनल सब्सक्राइब करिए। चलिए सब ताली बजाइए।
सबसे पहले हमें बचाए बजाया ताली, क्योंकि मेरा बेटा ठीक करा आपने, बहुत शुगर था पंद्रह साल से।
मेरे को सर आपको याद है लास्ट टाइम में आया था।
अब बस, अब बंद वीडियो बंद कर बात करें। हाँ, कैसा लगा आप लोगों को?
बहुत अच्छा लगा, बहुत बढ़िया।
हाँ।